Preview. Preview.
अब अगर मैं बात करूं Cotton Textile Industry की, तो Cotton Textile Industry आपके पास क्या है और किस तरीके से, देखिए आपको ये बात पता होनी चाहिए कि आपकी जो सबसे बड़ी इंडस्ट्री है वो आपके पास Cotton Textile Industry है। सर क्या मतलब? मतलब ये है बेटा कि अगर मैं बात करूं कि पाकिस्तान में कौन सी इंडस्ट्री सबसे ज्यादा पैसा कमा रही है, तो आप बोलेंगे Cotton Textile Industry है जो कि सबसे ज्यादा पैसा क्या कर रही है, कमा रही है। ये चीज हमें पता होनी चाहिए। दूसरी बात हम क्या करेंगे कि आप ये बताएंगे कि लार्जेस्ट इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान है और हमें मेन टेक्सटाइल सेंटर्स पता होने चाहिए कि हमारे पास कौन-कौन से टेक्सटाइल सेंटर्स हैं पाकिस्तान के अंदर कॉटन के। सबसे पहले हमारे पास है कराची बेटा, कराची के बाद है फैसलाबाद, फैसलाबाद के बाद है हैदराबाद, हैदराबाद के बाद है मुल्तान, मुल्तान के बाद है लाहौर। हमें ये पता होने चाहिए बेटा कि हमें ये हमारा पार्ट है। Largest industry of Pakistan, main centre है कराची, फैसलाबाद, हैदराबाद, मुल्तान एंड लाहौर। तो ये हमारे पास क्या मेन टेक्सटाइल सेंटर्स हैं। जब हमसे टेक्सटाइल सेंटर्स पूछे जाते हैं ना, तो हम क्या गलती करते हैं, हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं वो अलकरम लिख कर आ जाते हैं, वो लिख कर आ जाते हैं बेटा, क्या लिख कर आ जाते हैं, वो लिख कर आ जाते हैं कि हमें गुल अहमद, वो आइडियाज लिख कर आ जाते हैं। तो बेटा टेक्सटाइल सेंटर आपने सिटी का नाम बताना होता है कि आपके पास कौन से टेक्सटाइल सेंटर्स हैं। फिर हम आ जाते हैं कि भाई अगर आपके पास सवाल आ जाए कि explain why Lahore is an important textile centre. अच्छा ये बात समझना जरूरी है कि टेक्सटाइल का मतलब क्या है। टेक्सटाइल का मतलब आपके पास ये है कि मैं ये बात कर रहा हूं कि जो कॉटन इंडस्ट्री है उसकी कपड़े बनाने की जो इंडस्ट्री है वो क्यों हमारे पास लाहौर के अंदर इंपॉर्टेंट सेक्टर है, क्यों लाहौर। अब देखिए अगर पेपर में एग्जामिनर लाहौर के अलावा कोई भी नाम दे दे, कोई भी नाम अगर आपको लाहौर के अलावा दे दे तो आपका आंसर सेम ही रहेगा, सही है। अब आप ये बताओगे कि जो हमारे पास इंडस्ट्रीज हैं उधर हम क्या होती है कि अगर लाहौर क्यों इंपॉर्टेंट है तो आप बोलेंगे वहां पे कॉटन क्या हो रहा है, ग्रो हो रहा है। आप ये बताओगे कॉटन क्यों ग्रो हो रहा है, क्योंकि वहां पे पानी क्या है, अवेलेबल है। पानी अवेलेबल है तो आप Cotton Textile Industry, industry के लिए पानी एक जरूरत होती है, वो वहां पे अवेलेबल है। लेबर स्किल्ड और अनस्किल्ड दोनों अवेलेबल है। स्किल्ड लेबर क्यों होती है बेटा, अच्छे कामों के लिए होती है। अनस्किल्ड क्या होती है, चाय वाय पिलाने के लिए होती है, और जॉब्स के लिए होती है।
फिर आप ये बताओगे कि लाहौर इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि उधर पावर सप्लाई अवेलेबल है। आपको ये बात पता है कि कपड़े का काम मशीनरी पर ही होना है, और जब वो मशीनरी पर होना है तो उसके लिए बेटा आपको क्या चाहिए, उसके लिए आपको चाहिए, अ, अल्लाह भला करे, क्या चाहिए हमें, अ, पावर चाहिए, तो पावर हमारे पास वहाँ अवेलेबल है। फिर आप ये बोलोगे कि वहां पे ट्रांसपोर्ट सिस्टम का निज़ाम क्या है, काफी अच्छा है, तो इंडस्ट्री और आपके पास फील्ड्स, उन दोनों के बीच के अंदर क्या है कि जो डिस्टेंस है वो इजीली क्या हो जाता है, कवर हो जाता है। तो हमें ये कहानी भी क्या होनी चाहिए बेटा, पता होनी चाहिए। फिर आप ये बताओगे कि हमारे पास वहां पर क्या है कि टेलीकम्युनिकेशन का निज़ाम बहुत अच्छा है। टेलीकम्युनिकेशन बेटा क्यों चाहिए होती है, इसलिए चाहिए होती है ताकि हम जो है वो क्या कर सके बेटा, हम क्या कर सके, हम कांटेक्ट कर सके लोगों को, हम जो चीजें हमें चाहिए वो हम क्या कर सके, कांटेक्ट कर सके, और इजीली जो चीज हमें मतलब सेल आउट करनी है वो हम कर सके। तो टेलीकम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए। फिर लाहौर क्यों टेक्सटाइल इंपॉर्टेंट सेक्टर है, तो आप बोलोगे बेटा इधर मार्केट ह्यूज मार्केट है। देखिए अगर एक इंडस्ट्री बना रहा हूं तो मुझे अपनी मार्केट होनी चाहिए जहां पे मैं अपनी प्रोडक्ट्स क्या कर सकूं बेटा, सेल कर सकूं। तो हमारे पास इंडस्ट्रीज के अंदर आप क्या बताओगे कि इधर huge market to sell our products है। इंडस्ट्रियल एस्टेट्स क्या होते हैं, जहां पे गवर्नमेंट इंसेंटिव देती है, जहां पे बिजली सस्ती होती है, हर वक्त अवेलेबल होती है, रेलवे सिस्टम होता है, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होता है, तो इंडस्ट्रियल एस्टेट्स बने हुए हैं लाहौर के अंदर, जिसकी वजह से ज्यादा इंडस्ट्रीज वहां पे बनाई जा रही हैं कॉटन से रिलेटेड। ईपीजी, सर ये ईपीजी क्या था, तो बेटा ईपीजी इंडस्ट्रियल एस्टेट्स ही होते हैं, लेकिन ये होते हैं export processing zone. Export processing zone का मतलब बेटा क्या होता है, मतलब ये होता है ये वो इंडस्ट्रियल एस्टेट्स हैं जो कि एक्सपोर्ट क्वालिटी का माल बना रहे हैं। अब अगर ईपीजी होगा और मैं कॉटन एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होगी ना कि यार कोई ऐसी जगह हो जहां पे क्या हो मेरे पास कॉटन हो, जहां पे मेरे पास ईपीजी हो, जहां मेरे पास इंडस्ट्रीज हो, तो वहां पर मैं अपने सेक्टर मेरा इंपॉर्टेंट होगा। फिर आप ये बताओगे वहां पे इन्वेस्टर अवेलेबल है, वहां पे ड्राई पोर्ट्स हैं, वहां पे फैक्ट्रीज हैं for all stages of production, that's why it is an important textile centre. अब बच्चा गलती कहाँ पे करता है, मैंने बच्चे को ये बात कही कि अगर पेपर में कोई भी इंडस्ट्री लिखी हुई आ जाए, जैसे अभी क्या है explain why Lahore is an important textile centre, अगर पेपर में कोई भी इंडस्ट्री लिखकर आ जाए तो मैंने बच्चे को ये कहा कि आपका आंसर सेम होगा। बच्चा क्या गलती करता है, अगर सवाल आ जाए explain why Karachi is an important textile centre, आप हर पॉइंट लिख सकते हो लेकिन आप ड्राई पोर्ट्स वाली बात नहीं लिख सकते। आप उधर लिखोगे सी पोर्ट है, कौन सा पोर्ट है, सी पोर्ट। ड्राई पोर्ट और सी पोर्ट में क्या फर्क होता है, सी पोर्ट समंदर पर होता है, ड्राई पोर्ट आपका समंदर से दूर होता है, वो समंदर पर नहीं होता, सही है। तो ड्राई पोर्ट और सी पोर्ट का फर्क पता होना चाहिए। तो ड्राई पोर्ट वाला पॉइंट जो है वो मैं कराची में नहीं लिख सकता, मैं ग्वादर में नहीं लिख सकता, और ग्वादर तो इंपॉर्टेंट टेक्सटाइल सेंटर है ही नहीं ना। हमारे पास ये इंपॉर्टेंट टेक्सटाइल सेंटर्स हैं कराची, फैसलाबाद, हैदराबाद, मुल्तान, लाहौर। फैसलाबाद में बहुत ज्यादा है, गुजरांवाला में भी थोड़ी साइड है लेकिन बहुत कम है, फैसलाबाद बहुत ज्यादा आपके पास है। तो अगर पेपर में यह आए कि ये क्यों इंपॉर्टेंट टेक्सटाइल सेंटर है, आपका आंसर क्या रहेगा बेटा, सेम रहेगा।
जी बेटा, लाहौर के अंदर भी ड्राई पोर्ट है, लाहौर के अंदर भी ड्राई पोर्ट है। आपके पास मेजर जितनी भी सिटीज हैं उधर लाहौर ड्राई पोर्ट आपके पास अवेलेबल है। ड्राई पोर्ट क्या होता है बेटा? ड्राई पोर्ट होता है जो समंदर से दूर होता है और वो सी पोर्ट से कनेक्ट हुआ हुआ होता है, ताकि वहां से हम क्या कर सके, ट्रेड कर सके, और वो पीछे के रास्ते से क्या हुआ होता है, कनेक्ट हुआ होता है। वो हम ट्रांसपोर्ट के चैप्टर में पढ़ेंगे। तो हमारे पास Cotton Textile Industry कहाँ पर है और ये क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है, हमने ये चीज पढ़ी। अब आपने ये बात समझनी है कि सर Cotton Textile Industry का मेथड क्या होता है, इसमें काम किस तरीके से हो रहा है। देखिए आप सबसे पहले क्या कर रहे हो, आपने कॉटन को पिक करा। कॉटन के जो बॉल्स होते हैं ना, कॉटन के बॉल्स होते हैं, व्हाइट कलर के बॉल्स होते हैं। हमने सबसे पहले बेटा उसको क्या करा, हमने उसको सबसे पहले पिक करा। पिक करने के लिए हम क्या करेंगे, वुमेन और को हायर करेंगे और वो क्या करेंगे, पिक करेंगे। पिक करने के बाद उन्होंने पिक कर लिया, सॉफ्टली पिक कर लिया। अब हम उसका लिंट क्या करेंगे, लिंट क्या होता है, फ्लफी पार्ट। जो उसका फ्लफी पार्ट है वो हमने सेपरेट कर दिया फ्रॉम सीड्स। सीड से जब हम उसका फ्लफी पार्ट सेपरेट कर रहे हैं उस प्रोसेस को हम कहेंगे गिनिंग। क्या कहेंगे, गिनिंग। फिर हम क्या करेंगे, जो लिंट का सैंपल होगा, जो फ्लफी पार्ट है, जो कॉटन का सैंपल होगा, वो मैं भेजूंगा। वो भेजने के बाद एक बेल तैयार होगी, स्पिनिंग बेल क्या होगी, तैयार होगी। बेल के बाद वो यार्न बन जाएगा। यार्न एक सॉर्ट ऑफ धागा है, क्या एक सॉर्ट ऑफ धागा है, कंप्लीट धागा नहीं है, सॉर्ट ऑफ धागा है। आप ये समझो कि आपने सबसे पहले कॉटन बॉल पिक करी, उसका सीड अलग करा, उसका फ्लफी पार्ट अलग करा, फ्लफी पार्ट का सैंपल भेजा और उसके बाद आपने उसकी बेल बनाई और बेल बनाने के बाद आपने यार्न बना लिया, आसान अल्फाजों में धागा बना लिया। फिर आपने क्या करा, उसको डिफरेंट यार्न से कपड़ा बनाया, एक फैब्रिक बनाया, एक क्लोथ बनाया, उसको हम क्या कहेंगे बेटा, वीविंग कहेंगे। क्या कहेंगे, वीविंग। फिर आपने उस कपड़े को क्या करा, डाई करा, उसको प्रिंट करा, जैसे कि जो भी प्रोसेस प्रोसीजर है वो हमने करा। बेल बेटा क्या होती है, कॉटन की बहुत सारी, अगर हमारे पास फ्लफी पार्ट होगा ना तो उसकी बेल होती है, मतलब वो सब हम मिक्सअप करके एक बेल बनाते हैं। हमने मिक्सअप करा, मिक्सअप करने के बाद आप क्या करोगे, उसकी बेल बनाओगे। बेल बनाने के बाद आपने उसको ट्विस्ट करके धागा बनाया। धागा बनाने को हम क्या कहते हैं बेटा, स्पिनिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, स्पिनिंग। ये चीज हमें क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। तो आप क्या बताओगे, सबसे पहले हमने क्या करा, कॉटन बॉल को पिक करा। कॉटन बॉल को पिक करने के बाद हमने लिंट क्या कर दिया, सेपरेट कर दिया फ्रॉम सीड्स, सेपरेट कर दिया फ्रॉम सीड्स। उसके बाद आप क्या बताओगे, ये गिनिंग प्रोसीजर है। गिनिंग प्रोसीजर के बाद आप ये बताओगे कि हमने जो लिंट का सैंपल था उससे क्या बनाया, वो सैंपल से हमने स्पिनिंग करके बेल बनाई और जो बेल से हमने क्या बनाया, धागा बनाया। इस चीज को हम क्या कहते हैं, हम स्पिनिंग कहते हैं। उसके बाद आप ये बताओगे वीविंग। वीविंग क्या होता है बेटा, वीविंग का मतलब ये होता है कि आपने डिफरेंट धागों से एक कपड़ा तैयार कर दिया, फैब्रिक तैयार कर दिया, वो क्या है, वीविंग। और फिर आपके पास है कि आप उसको डाई कर रहे हो उस कपड़े को और उसके बाद आप उसको प्रिंटिंग कर रहे हो एंड then आप उसको स्टिचिंग करके क्या कर रहे हो, मार्केट में सेल आउट कर रहे हो। तो ये हमें क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। मेथड क्या है, आपने सबसे पहले क्या करा, सबसे पहले आपने क्या करा, सबसे पहले आपने करा पिकअप करा, उसके बाद आपने लिंट क्या करा, सेपरेट करा फ्रॉम सीड्स, उसके बाद आपने क्या करा, ये सारी चीजें करी। अगर किसी को ये कहानी में मसला है तो वो क्या कर सकता है बेटा, वापसी पूछ सकता है।
अच्छा, अब इसके अंदर देखें, अभी आपको मे बी शायद समझ नहीं आया हो, मैं आप लोगों को अ, तस्वीर दिखा देता हूं ताकि आप लोगों की जिंदगियां क्या हो जाए बेटा, आसान हो जाए। तो बस एक मिनट रुकिएगा ताकि आप लोगों को सारे प्रोसीजर समझ आ जाए। जो आप लोगों के दिमाग में कंफ्यूजन चल रही हो वो कंफ्यूजन क्या हो जाए बेटा, खत्म हो जाए। हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि हमारी जो कंफ्यूजन है वो क्या हो जाए, खत्म हो जाए। अब आप लोगों को ये शायद स्क्रीन क्या हो रही हो, दिख रही हो। इस स्क्रीन के अंदर अगर आप गौर से देखें तो अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर हमारे पास क्या हो रहा है बेटा, हमारे पास सबसे पहले कॉटन है। कॉटन के अंदर हमने क्या करा, उससे बेल और ब-, बेल और तैयार करी। हमने कॉटन से क्या बनाया, यार्न भी बनाया। उसके बाद यार्न बनाने के बाद स्पिनिंग करके हमने क्या करा बेटा, हमने एक धागा तैयार कर लिया। क्या कर लिया हमने, धागा तैयार कर लिया। तो हमें ये चीज पता होनी चाहिए कि हमने क्या करा, हमने क्लोथ बनाया। क्लोथ बनाने के बाद उसकी जो भी प्रिंटिंग है, जो भी उसकी चीज है, हमने उसको फाइनल फैब्रिक में क्या कर दिया, कन्वर्ट। एक कॉटन थी, कॉटन को हमने यार्न में कन्वर्ट करा। यार्न में कन्वर्ट करने के बाद आपने क्या करा, स्पिनिंग, स्पिनिंग प्रोसीजर मतलब हुआ कि बेल को आपने यार्न में कन्वर्ट करा। उसके बाद आपने उसको क्लोथ्स में कन्वर्ट करा। क्लोथ करने के बाद आपने उसके ऊपर प्रिंटिंग व्रिंटिंग जो भी आपने करना था वो आपने करा, और उसके बाद आपने उसकी स्टिचिंग स्टिचिंग कर दी। ये हमारे पास प्रॉपर प्रोसीजर है जो कि हम क्या करते हैं बेटा, फॉलो करते हैं फॉर Cotton Industry। आपको Cotton Industry बहुत अच्छे तरीके से आनी चाहिए, पेपर में सबसे ज्यादा यही आएगी। अब पेपर में कुछ वाहियात सवाल आ गए। कुछ वाहियात सवाल कैसे आ गए, ये तो मैंने बहुत अजीब सी भयानक सी तस्वीर बनाई है। अगर इस तस्वीर को अगर मैं आसान अल्फाज में समझाऊं, एग्जामिनर ने क्या करा, एग्जामिनर ने आपको यहाँ पे एक टेढ़ा मेरा धागा दिया, एक टेढ़ा मेरा धागा दिया और उसके बाद उसको रोलर्स में से पास करा। रोलर्स में से जैसे ही पास करा तो वो चीज फैब्रिक क्या हो गया, बिल्कुल सीधा हो गया। एग्जामिनर ने आपसे ये बात पूछी कि भाई मुझे ये बात बता दो कि ये कौन सा प्रोसीजर है। आप ये कहोगे कि रोलर्स को हम यूज कर रहे हैं फाइबर को फ्लैट करने के लिए, सीधा करने के लिए। आपने ये बात लिख दी। हमें इसके अंदर कोई प्रोसीजर का नाम नहीं बताना था, बस ये बता देना था ये क्या हो रहा है। फिर क्या हुआ कि आप ये बताओगे, फिर उन्होंने एक रोलर्स क्या करा, रोलर्स के बाद उन्होंने फाइबर्स को डिवाइड कर दिया, मतलब वो टूट रहा था, एक फैब्रिक जो है वो टुकड़ों में टूट रहा है।
जब वो टुकड़ों में टूट रहा है तो हमने बोला भाई बी पार्ट में क्या हो रहा है कि फाइबर थ्रेड्स के अंदर डिवाइड हो रहा है। फिर इन्होंने बोला सी पार्ट में क्या हो रहा है, आपने बोला सिलेंडर के अंदर क्या हो रहा है, थ्रेड कलेक्ट हो रहा है। अब ये सवाल कैसे आया था, अभी तो मैं आपको बड़ा भयानक तरीके से समझाया, अल्लाह माफ करे, लेकिन ये कि मैं सवाल दिखा देता हूँ बेटा सवाल किस तरीके का है, ताकि आप लोगों की जिंदगी क्या हो जाए बेटा, आसान हो जाए। ये सवाल था। अब अगर मैं इस सवाल के अंदर देखूं तो बेटा प्रोसीज ये इसके अंदर क्या हो रहा है, इसके अंदर अगर मैं गौर से देखूं तो हमारे पास एक क्या है, एक टेढ़े मेरे वो थे, उनको थोड़ा बहुत सीधा कर दिया गया। अब मैं क्या करूंगा, मैं बोलूंगा फाइबर को मैं सीधा कर रहा हूँ। फिर अगर मैं बी के अंदर देखूं तो एक सीधा कपड़ा जा रहा था जो कि टूट रहा है, तो आप बोलोगे फाइबर को मैं थ्रेड्स में तोड़ रहा हूँ या क्लोथ को मैं थ्रेड्स में तोड़ रहा हूँ। फिर अगर मैं सी में देखूं तो थ्रेड क्या हो रहा है, सिलेंडर में कलेक्ट हो रहा है। बस इस तरीके का सवाल आया था, वाहियात सवाल था, अजीब सा था, तो हमने क्या कर दिया, उसके आंसर लिख दिए। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके के सवालात भी आ सकते हैं, बाद में आप लोग रोते रहो अल्लाह अकबर क्या हो गया। तो बेहतर ये कि हम क्या करके जाएं बेटा, प्रिपरेशन पूरी करके जाएं। Cotton Textile Industry के फायदे भी होते हैं, नुकसानात भी होते हैं। अच्छा, मोस्टली इंडस्ट्रीज के फायदे और नुकसानात सिमिलर होंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है भाई, देखो हर इंडस्ट्री का फायदा ये होगा कि हम उधर जॉब कर सकते हैं, जॉब्स बढ़ेंगी, अनएम्प्लॉयमेंट गिरेगी। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब है कि लोगों की जॉब ज्यादा से ज्यादा जब मिलेंगी तो वो अनएम्प्लॉयड नहीं होंगे, उनकी जॉब्स छूटेंगी नहीं, अनएम्प्लॉयमेंट कम होगी। फिर क्या होगा, अर्निंग ज्यादा से ज्यादा होगी, ट्रेड बढ़ेगा। ट्रेड क्यों बढ़ेगा, क्योंकि बेटा कॉटन टेक्सटाइल आपकी लार्जेस्ट इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान है। आप बाहर एक्सपोर्ट करोगे तो आपका फॉरेन एक्सचेंज आएगा, फॉरेन एक्सचेंज का मतलब होता है बाहर का पैसा। बैलेंस ऑफ पेमेंट इंप्रूव होगा। अब सर ये बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है या बैलेंस ऑफ ट्रेड, देखो दो वर्ड्स आपके पास अगर कभी भी आए, बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। ये ट्रेड के चैप्टर में आप पढ़ोगे, सही है, बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट ये होता क्या है। अभी मैं आपको सिर्फ ये फर्क बता रहा हूं, अभी आप ये समझो कि बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट सेम चीज है, हालांकि ये अलग चीज है, सही है, ये अलग चीज हम ट्रेड में पढ़ेंगे। बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट ये समझो कि ये इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का डिफरेंस होता है। क्या होता है, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का डिफरेंस। अगर आपका एक्सपोर्ट ज्यादा है और इंपोर्ट कम है तो इसका मतलब है बैलेंस ऑफ ट्रेड आपका अच्छा है। तो अगर मैं Cotton Textile Industry लगाऊंगा तो मेरा एक्सपोर्ट बढ़ेगा, और जब मेरा एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या हो जाएगा, इंप्रूव, क्योंकि मेरी एक्सपोर्ट ज्यादा हो रही है। मेरे उधार क्या हो जाएंगे, कम, क्योंकि हमारा जब से हम बचपन से पैदा हुए ना 1947 में गलती से पाकिस्तान बन गया, और जब से हम उधार पे ही चल रहे हैं। हमारे उधार ऐसे हैं कि माशाल्लाह हम कभी उधार भरते ही नहीं है, हम उधार लेने में माहिर हैं, और हम उधार अगर किसी का भरते भी है ना तो दूसरे बंदे से उधार लेके भरते हैं, तो हमारा लेवल ही बिल्कुल अलग है। तो आप ये बताओगे कि अगर मेरी इंडस्ट्री चलना शुरू हो गई तो क्या होगा, मेरा उधार क्या हो जाएगा, खत्म। डेवलपमेंट क्या होगी ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि Cotton Textile Industry, आपको ये बात पता होनी चाहिए, क्योंकि अगर मैं बात करूं तो कपड़े का काम बहुत बड़ा काम होता है। जिनकी कपड़ों का काम है उनको ये बात का आइडिया होगा कि कपड़े का काम बहुत बड़े पैमाने पर होता है। कपड़े का जो काम होता है उसके अंदर ये होता है कि हमारे पास हम one of the major tax payer होते हैं, जो कपड़े का काम कर रहे हैं, क्योंकि वो टैक्स ज्यादा से ज्यादा पे कर रहे हैं, क्योंकि कमा भी उतना रहे हैं माशाल्लाह। तो हम क्या करेंगे, टैक्स जब ज्यादा से ज्यादा पे करेंगे तो गवर्नमेंट के पास पैसा आएगा, और जब गवर्नमेंट के पास पैसा आएगा तो गवर्नमेंट क्या करेगी, डेवलपमेंट। असल में ऐसा नहीं होता, असल में तो करप्शन होती है, लेकिन अभी हम तारीफें बताएंगे ना, अभी एग्जामिनर को तो हम असलियत नहीं बता देंगे पाकिस्तान की, तो हम बोलेंगे कि डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स क्या होंगे ज्यादा। नेगेटिव पॉइंट क्या है, देखो अगर मैं Cotton Textile Industry में ही सारा पैसा लगा दूंगा तो दूसरी इंडस्ट्रीज में इन्वेस्टमेंट क्या पड़ेगी, कम। फिर Cotton Textile Industry के लिए मुझे कॉटन ज्यादा से ज्यादा ग्रो करना पड़ेगा। जब मैं कॉटन ज्यादा से ज्यादा ग्रो करूंगा तो मेरे पास जगह कम पड़ जाएगी, तो मैं फूड क्रॉप कहाँ ग्रो करूंगा, क्योंकि कॉटन मैं खाता थोड़ी हूँ, तो कॉटन फूड क्रॉप तो है नहीं, तो फूड क्रॉप के लिए जमीन क्या हो जाएगी, कम। फिर इसका मसला ये है कि देखो ये कॉटन अगर ग्रो होगी तो ही Cotton Textile Industry चलेगी, और कॉटन जो है उसमें मसले हैं, कॉटन में मसले ये है कि उसमें लीफ कर्ल्ड वायरस आ जाता है। कौन सा वायरस आ जाता है, लीफ कर्ल्ड वायरस। उसमें फ्रूट शेडिंग हो जाती है। उसके अंदर ये भी मसला आ जाता है कि आपके पास it is sensitive to frost, तो ये फ्रोस्ट के अंदर ग्रो नहीं होता, तो क्लाइमेटिक लिमिटेशंस है, जिसकी वजह से अगर आपकी ग्रोथ कम हो गई तो आपकी प्रोडक्शन भी कम हो जाएगी, और प्रोडक्शन कम हो गई तो मुनाफा कम हो जाएगा। तो ये डिपेंडेंट है, डिपेंडेंट है किस पे, कंडीशन पे। अब खुद सोचो अगर फ्लड व्लड आ गए, अगर फ्लड व्लड आ गए तो कॉटन अगर आपका गया तो आपकी Cotton Textile Industry को कितना नुकसान होगा, क्योंकि चली उसी पर है। फिर आप ये बताओ कि स्किल्ड लेबर नहीं है, पाकिस्तान के अंदर स्किल्ड लेबर की क्या है, बहुत ज्यादा शॉर्टेज है। और एक और बड़ा डिसएडवांटेज ये कि रूरल अर्बन माइग्रेशन बढ़ जाती है। देखो जो मेजर इंडस्ट्रीज हब है वो आपके अर्बन एरियाज है। जब गांव देहात से लोग यहाँ पर आएंगे तो रूरल अर्बन माइग्रेशन होगी। रूरल अर्बन माइग्रेशन का मतलब होता है गांव देहात से लोग आपकी तरफ आ रहे हैं, तो रूरल अर्बन माइग्रेशन बढ़ेगी तो क्या है बेटा, ये बहुत बड़ा नुकसान है ना। क्यों नुकसान है, यहाँ पे आके फिर क्या होगा, आपको आप सी व्यू पे जाओगे कराची के अंदर तो आपको क्या दिखेंगे, अजीब से लोग दिखेंगे, पिंक शलवार दिखेगी, वाइट येलो शलवार दिखेगी, आपको ब्लू शलवार दिखेगी। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हमें उनको मना कर देना चाहिए, लेकिन उन्हें भी समझना चाहिए ना कि आप क्या कर रहे हो। चोरी डकैती फिर हमारी बढ़ रही है, क्यों? क्योंकि जब उनको जॉब नहीं मिलेगी, वो बाहर से कमाने आए तो वो क्या करेंगे। अब मैं ये नहीं कह रहा कि हर कोई बाहर से अगर कोई आ रहा है तो वो बुरा होगा, लेकिन मेजोरिटी जो आपके पास अभी एक इमेज बन गया है वो क्यों बन गया है, क्योंकि ऐसा हो रहा है। तो हमारे पास क्या है कि रूरल अर्बन माइग्रेशन बढ़ जाएगी। फिर आप ये बताओगे कि अगर पेपर में सवाल आ जाए कि what can be done to improve Pakistan Cotton Textile Industry, मैं क्या कर सकता हूं पाकिस्तान Cotton Textile Industry को इंप्रूव करने के लिए, उसको बेहतर बनाने के लिए मैं क्या चीज ऐसी कर सकता हूं, तो मैं क्या बताऊंगा, मैं ये बताऊंगा कि मैं प्रोडक्शन ऑफ कॉटन क्रॉप बढ़ा सकता हूँ। कैसे बढ़ा सकता हूँ, मैं फर्टिलाइजर प्रोवाइड करूं, मैं मॉडर्न मेथड ऑफ इरिगेशन करूं, मैं मशीनरी यूज करूं, मैं आपको उनको ट्रेनिंग्स दूं कि किस तरीके से ग्रोथ अच्छी करनी है। फिर मैं लीफ कर्ल्ड वायरस पर रिसर्च करूं कि भाई इसका कोई ना कोई हल निकालो, क्योंकि ये तो आपकी पूरी फसलें खराब कर देगा, तो हम इसका कोई ना कोई हल निकालें ताकि आपकी प्रोडक्शन कम से कम ना हो, ज्यादा से ज्यादा हो। फिर आप ये बताओ कि गवर्नमेंट सपोर्ट करे, गवर्नमेंट कैसे सपोर्ट करे, लोन्स दे। गवर्नमेंट क्या करे, इंस्टॉलमेंट पे लोन्स दे। गवर्नमेंट क्या करे बेटा, गवर्नमेंट आपको इंटरेस्ट फ्री लोन्स दे। फिर आप ये बताओ चाइल्ड लेबर पे हम काम करें, क्योंकि अगर हम चाइल्ड लेबर पे काम नहीं करेंगे तो बेटा जो हमारी इंटरनेशनल मार्केट है ना, इंटरनेशनल मार्केट में चाइल्ड लेबर की वजह से क्या लग जाता है बेटा, बैन लग जाता है। वो लोग हमसे ट्रेड इसलिए नहीं करते, वो कहते हैं कि चाइल्ड लेबर गलत है और हमारे यहाँ पे चाइल्ड लेबर चल रही है, तो जिसकी वजह से वो लोग ट्रेड एग्रीमेंट्स हमारे से खराब कर देते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए, चाइल्ड लेबर प्रमोट नहीं करनी चाहिए ताकि हम एक्सपोर्ट इजीली कर सकें और हमारे ऊपर कोई ट्रेड बैरियर ना लगे। फिर हम पावर की सप्लाई ज्यादा से ज्यादा बढ़ाएं ताकि मशीनरी में कोई मसला ना आए। इसके आप एग्जाम्पल दे सकते हो कि हम क्या करें कि हम कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट जैसे कि प्राइवेट सेक्टर है, हब आपके पास पावर प्लांट है, तो हमारे पास इस तरीके के पावर प्लांट्स लगाएं ताकि क्या हो कि बिजली की शॉर्टेज ना हो। और फिर हम ट्रेनिंग्स प्रोवाइड करें कि किस तरीके से आप Cotton Textile Industry को बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो ये हमारे पास कहानी थी Cotton Textile Industry की, होपफुली आप लोगों को समझ आ गई होगी। अब Cotton Textile Industry में सर सवालात किस तरीके से आएंगे वो असल चीज है कि Cotton Textile Industry में सर सवाल किस तरीके का आएगा। तो बेटा सवाल हम डिस्कस करते हैं ताकि आप लोगों की जिंदगी बेटा क्या हो जाए, आसान हो जाए। तो हम जल्दी से सवालात जो है वो क्या कर लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। Practice question number 1.2। अब अगर मैं इन सवाल को देखूं क्या लिखा हुआ है, Name one of the major centre of the cotton industry A और बी। अब आपको नाम बताने। अब देखो आपको ये एग्जामिनर आपसे खेल रहा है, एग्जामिनर क्या समझेगा कि आप जो है ना वो कोई भी नाम दे दोगे, नहीं, ये आपसे मैप पूछ रहा है। देखो अगर आप सोचो तो ए, मैंने आपको जो मेजर सेंटर्स बताए थे वो कौन कौन से बताए थे, मैंने आपको बताया था कराची, मुल्तान, हैदराबाद, लाहौर, फैसलाबाद, यही बताए थे। अब आपके पास ए अगर मैं बात करूं तो बेटा ए कौन सा है, कराची के बाद मैप्स, जिसने मैप्स की क्लास ली होगी उसको क्या पता है ये कराची है, ये दूसरा कौन सा है बेटा, हैदराबाद। सर बी कौन सा होगा, बी बेटा फैसलाबाद होगा, क्योंकि यहां से हम बिल्कुल स्ट्रेट आते हैं तो बेटा कौन सा आता है, मुल्तान। मुल्तान, उसके बाद आपके पास गुजरांवाला है, गुजरांवाला और मुल्तान के बीच में आपके पास कौन सा आता है बेटा, फैसलाबाद, तो ये फैसलाबाद होगा। तो एग्जामिनर आपसे खेले उससे पहले आप उससे खेल लेना ताकि एग्जामिनर रो जाए, बोले ये किससे पढ़ के आए थे। फिर हमारे पास है suggest reasons why the cotton textile industry is distributed as shown in figure 9। इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट क्यों हुई हुई है जिस तरीके से एज शोन इन फिगर 9। अगर मैं देखूं कोयटा में Cotton Textile Industry बहुत कम है, अगर हम ये इसको मिटा दें और इसको गौर से समझें इन्होंने बोला इसकी डिस्ट्रीब्यूशन अगर ऐसी है तो क्यों है, मतलब अगर आप देखो तो आपको यहाँ पर जो है वो सिर्फ कितने दो सेंटर्स दिख रहे हैं, वो भी मेजर नहीं दिख रहे, अदर सेंटर्स, छोटे सेंटर्स। केपी के में आपको एक दिख गया, आपको अपर साइड पे कोई दिख ही नहीं रहा, आपको पंजाब की साइड पे ही दिख रहा है, आपको सिंध की साइड पे दिख रहे हैं, मोस्टली पंजाब की साइड पर। अब ये पूछा जा रहा है कि भाई यहाँ पर क्यों आ, इस तरीके से Cotton Textile Industry है, तो आप क्या बोलोगे, कराची कॉटन टेक्सटाइल इसलिए इंडस्ट्री है क्योंकि वहां पे पोर्ट है, पोर्ट है जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, एक्सपोर्ट कर सकते हैं। फिर आप ये बता सकते हो कि हैदराबाद इसलिए क्योंकि हैदराबाद में कॉटन ग्रो होती है। फिर आप ये बता सकते हो फैसलाबाद के अंदर इसलिए क्योंकि वहां पे कॉटन ग्रो होती है। फिर आप ये बताओगे इधर इसलिए इस तरीके से इसकी डिस्ट्रीब्यूशन है क्योंकि इन सारी जगहों पे आपकी लेबर अवेलेबल है, इधर huge markets in to sell their products, इनका ट्रांसपोर्ट सिस्टम बेहतर है, इधर पानी अवेलेबल है। तो आप वो चीजें बताओगे जो जो अवेलेबल है, तो आपने ये कहानी बता देनी है कि ये ये चीजें अवेलेबल है इसलिए इसलिए इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। एग्जामिनर जब भी इस तरीके का सवाल करे ना, सजेस्ट रीजन, देखो सजेस्ट का मतलब है कि इसका एक आंसर नहीं होगा, आपने आउट ऑफ द बॉक्स सोचना है, आपने सोचना है यार ये रीजंस ऐसे क्यों है, सजेस्ट करने का बोला है ना। जैसे मैं अगर आपको कहूं कि आप लोग सजेस्ट करें कि मैं अच्छा किस तरीके से पढ़ा सकता हूं, तो आप लोग कहेंगे सर आप बहुत ही कचरा पढ़ाते हैं, आप पढ़ाया ही नहीं करें क्योंकि आप कभी अच्छा पढ़ा ही नहीं सकते, तो मैं आपका सजेशन ले लूंगा। हालांकि आपने सजेशन बिल्कुल वाहियात दिया है, लेकिन फिर भी मैं क्या बोलूंगा, नहीं यार आपका सजेशन तो सजेशन है। तो यहाँ पे सजेशन में ये है कि हम सजेशन क्या करेंगे, थोड़ा बहुत अपने ओन उसमें वर्ड्स में लिखेंगे, इसका एक आंसर नहीं हो सकता। फिर सवाल है explain what can be done to improve cotton textile industry. ये हमने कॉपी में डिस्कस किया था कि हम प्रोडक्शन ऑफ कॉटन क्रॉप बढ़ाएं, किस तरीके से उनको फर्टिलाइजर्स प्रोवाइड करें, एच वाई वी प्रोवाइड करें, उनको मॉडर्न मेथड्स बताएं, मशीनरी बताएं, उनको ये सारी चीजें करें। फिर लीफ कर्ल वायरस से बचाएं ताकि आपकी क्रॉप जाया ना हो। फिर हम क्या करें, हम गवर्नमेंट जो है वो free loan invest interest free loans दे। उसके बाद गवर्नमेंट क्या करे बेटा, उसके बाद गवर्नमेंट ये करे कि इंस्टॉलमेंट्स पे लोन दे दे। गवर्नमेंट क्या कर सकती है, ट्रेनिंग्स प्रोवाइड कर सकती है, गवर्नमेंट पावर पे काम कर सकती है। तीन मार्क का सवाल है, आप कोई भी तीन पॉइंट्स घुसा दोगे। Study figure seven which shows the location of Faisalabad. आपको फैसलाबाद की लोकेशन दी हुई है, सही है। इधर इन्होंने बोला state three factors shown on figure seven which influence the cotton industry in Pakistan in Faisalabad. For each factor explain its importance to the development of this industry. ये तकरीबन छह मार्क का सवाल है। इस सवाल का मतलब समझें। इन्होंने बोला कि भाई फैसलाबाद की आपने पोजीशन देख ली, अब आप ये थ्री फैक्टर्स बताएं जिसकी वजह से ये इन्फ्लुएंस हो रहा है। तो आप क्या करोगे, फैक्टर बताओगे कि फैसलाबाद की पोजीशन इतनी अच्छी क्यों है for the development of this industry, और उसका फायदा बताओगे। अब जैसे अगर मैं फैसलाबाद की पोजीशन देखूं तो बेटा फैसलाबाद की पोजीशन पर आपके पास क्या चीज अवेलेबल है, तो आप बोलोगे फैसलाबाद की पोजीशन पर मेरे पास एयरपोर्ट अवेलेबल है। यहाँ पे आपको जहाज बना के दिया हुआ है ना, तो बेटा ये जहाज क्या है, एयरपोर्ट। एयरपोर्ट अगर आपके पास अवेलेबल है तो एयरपोर्ट से क्या फायदा होगा, बिजनेसमैन आ सकते हैं, इन्वेस्टर्स आ सकते हैं फॉर डीलिंग, पहली बात। दूसरी बात, आपके पास रॉ कॉटन अवेलेबल है। जब रॉ कॉटन अवेलेबल है करीब में, तो आप मुझे बताओ कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्या लगेगी, कम। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कम लगेगी तो प्रॉफिट क्या हो सकता है, ज्यादा से ज्यादा।
उसके बाद आप ये बताओगे कि हमारे पास क्या है कि वहां पर आ, रेलवे, देखो रेलवे की लाइंस बनाई हुई हैं। अगर हम देखें तो रेलवे लाहौर से कनेक्ट हुआ है, रेलवे कराची से कनेक्ट हुआ है, रेलवे ऊपर इस्लामाबाद से भी कनेक्ट हुआ है। तो आप ये बोलोगे कि रेलवे से क्या फायदा है कि हम दूसरे सिटीज के अंदर भी क्या कर सकते हैं, अपनी सेल्स कर सकते हैं, अपनी चीजें बेच सकते हैं। फिर आप ये बताओगे कि हमारे पास क्या है यहाँ पर और क्या चीज अवेलेबल है करीब के अंदर। अगर हम देखें तो ड्राई पोर्ट भी अवेलेबल है। ड्राई पोर्ट का आप अगर साइन देखो तो यहाँ पे बेटा एक बस है, ड्राई पोर्ट अवेलेबल है। ड्राई पोर्ट अवेलेबल है तो आप क्या कर सकते हो, आप कराची अपना माल बेच सकते हो, क्योंकि ड्राई पोर्ट और पोर्ट कनेक्टेड होते हैं, तो आप अपना माल कराची बेच सकते हो फॉर एक्सपोर्ट। फिर अगर हम देखें तो बराबर में आपके पास पानी, देखो रिवर रावी है, रिवर चिनाब है, तो आपके पास इरिगेटेड फार्म लैंड है, तो इससे क्या होगा, इससे बेटा ये होगा आपको पानी मिल रहा है, और जब पानी मिल रहा है तो आप इजीली वो चीजें कर सकते हो, प्रोसेसेस कर सकते हो, तो ये सारी चीजें बता सकते हो। फिर अगर मैं देखूं तो बेटा यहाँ पे आपको थर्मल पावर स्टेशन भी दिख रहा है, इससे क्या मिल सकती है, पावर। तो आपने कोई भी तीन बताना, उसका फायदा बताना है कि भाई ये चीज यहाँ पर है, इससे ये फायदा होगा Cotton Textile Industry में। फिर हमारे पास है study figure eight, in recent years there has been a little growth in the cotton textile industry in Pakistan. With reference to figure eight, explain the advantages and disadvantages of increasing cotton textile industry. अब देखो इधर इन्होंने लिखा है with reference to figure eight, अपनी ढेर होशियारी नहीं मारना, जो पॉइंट्स इन्होंने लिखे हैं उसी को ही एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस। छह मार्क का सवाल है, तीन एडवांटेजेस तीन डिसएडवांटेजेस। अगर मैं सबसे पहले बात करूं जॉब्स की, तो आप क्या बताओगे, जॉब्स क्या हो जाएंगी, ज्यादा हो जाएंगी, अनएम्प्लॉयमेंट क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, इनकम क्या हो जाएगी लोगों की, ज्यादा हो जाएगी। अगर मैं स्किल्स की बात करूं तो आप क्या बताओगे कि स्किल्स अगर किसी के पास होंगी तो उनकी अर्निंग्स क्या होंगी, ज्यादा से ज्यादा होंगी। फिर अगर मैं इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो आप बोलोगे पैसा आएगा तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होगा, अच्छे रोड्स बनेंगे, अच्छे रेलवेज बनेंगे, अच्छी पावर सप्लाई होगी, अच्छी वो होगी, ये सारी चीजें। फिर अगर हम कंपटीशन की बात करें तो कंपटीशन हमारे पास क्या, अगर सब लोग Cotton Textile Industry का काम करें तो कंपटीशन होगा, और जब कंपटीशन होगा तो स्टैंडर्ड आपका बढ़ जाएगा। फिर आपका ट्रेड हो रहा है, ट्रेड से क्या होगा, आपका फॉरेन एक्सचेंज आएगा, आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट या बैलेंस ऑफ ट्रेड इंप्रूव होगा, आपके उधार कम हो जाएंगे। फिर टेक्नोलॉजी में आप क्या बता सकते हो, ये बता सकते हो कि हमारे पास क्वालिटी क्या हो जाएगी, बेहतर हो सकती है। लेकिन डिसएडवांटेजेस क्या बताओगे, डिसएडवांटेजेस बताओगे पाकिस्तान के अंदर स्किल लेबर अवेलेबल नहीं है। अगर मैं जॉब्स की बात करूं तो स्किल लेबर अवेलेबल नहीं है। रूरल अर्बन माइग्रेशन जॉब्स की वजह से क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। फिर अगर मैं बात करूं तो आपके पास अल्लाह भला करे कंपटीशन, कंपटीशन लोगों के अंदर क्या हो सकता है, काफी ज्यादा हो सकता है। मे बी आपके पास बाहर की बाहर प्रोडक्ट्स ना खरीदे गए, कोई आपसे और सस्ता बेच दे, पाकिस्तान से सस्ता बेच दे। फिर आप ये बता सकते हो कि ट्रेड से क्या होगा, आपके पास ये है कि ट्रेड में भी इतना ना बढ़े क्योंकि आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर इतना अच्छा नहीं है, टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं है। तो ये सारी चीजें आप क्या करोगे, तीन एडवांटेजेस तीन डिसएडवांटेजेस, अपनी ओन नॉलेज नहीं, वही पॉइंट्स इस्तेमाल करोगे जो आपको दिए हुए। फिर हमारे पास सवाल है, from your answer to C one state one product of processing industry and manufacturing industry. अब देखो हमारे पास क्या है, सबसे पहले list the following in order of production. सबसे पहले प्रोडक्शन किया, उसमें क्या होगा, सबसे पहले बेटा होगा रॉ कॉटन। सबसे पहले क्या बेटा, रॉ कॉटन। फिर हमारे पास क्या है बेटा, कॉटन यार्न, धागा, धागे के बाद क्या बनेगा बेटा? <coughs> क्लोथ, और क्लोथ के बाद क्या बनेंगे बेटा? Readymade clothes. सर छह के पॉइंट, सर छह के छह पॉइंट्स के डिसएडवांटेज, छह एडवांटेजेस बताने हैं, या इनमें से तीन पॉइंट्स ले लें एडवांटेजेस के लिए और बाकी तीन आप ये भी कर सकते हो, बस आपने तीन पॉइंट्स कवर करने हैं। मैं तो इसलिए बता रहा हूँ ना कि आपको मैं अपनी जितनी नॉलेज है वो मैं आपको दे दूं, सही है। आप अपनी तरफ से तीन पॉइंट्स ही लिखोगे और कोई भी तीन पॉइंट्स उठा सकते हो, सही है। और अगर आप छह पे जाना चाह रहे हो तो छह पे भी जा सकते हो, कोई मसले वाली बात नहीं है। लेकिन देखो मैं यही कहता हूँ कि एग्जामिनर एक्यूरेट आंसर मांगता है तो तीन पे ही जाना। अच्छा, अब हमारे पास है from your answer to C part one, state one product of a processing industry. अगर मैं प्रोसेस की बात करूं तो प्रोसेस क्या होगा? रॉ कॉटन तो देखो प्राइमरी इंडस्ट्री है, वो प्रोसेसिंग में नहीं आ सकती। कॉटन यार्न हो गया, क्लोथ हो गया, ये मेरा उसमें आ जाएगा। और अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग की बात करूं तो मैन्युफैक्चरिंग रेडीमेड क्लोथ्स में आ जाएगा। किस में आ जाएगा? Ready cloth. आपकी मर्जी है, सेम के भी एडवांटेजेस लिख सकते हो, सेम के डिसएडवांटेजेस, या अलग एडवांटेजेस किसी पॉइंट का अलग डिसएडवांटेजेस। बस आपने पॉइंट्स वो यूज करने हैं जो आपको पेपर में दिए हुए थे। उसके बाद हमारे पास है explain why Lahore is an important centre of the textile industry, you should your use your answer to see part one and use your own knowledge. अब अपनी ओन नॉलेज बोलिए तो मैंने आपको पूरा आंसर लिखवाया हुआ है। देखिए ये सात मार्क का सवाल है, आपके पेपर में अब सात मार्क का सवाल नहीं आता, अब मैक्सिमम छह मार्क का सवाल आता है, क्योंकि हम तो पुराने पास्ट पेपर्स भी प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, ये नवंबर दो हज़ार सात का सवाल है, इसलिए आपको ये सवाल दिख गया, वरना ऐसा वाहियात सवाल पेपर में नहीं आता। तो होपफुली आप लोगों को यहाँ तक की कहानी समझ आ।
Preview.